सभी पसुप्रेमी बाई योश्रेंद्रिशिंग की तरफ से निश्कार दोस्तो आज हम आपको एक पुंग नूर नसल का नंदी दिखाएंगे इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको देंगे उससे पहले सभी बाईयों से करना चाहता हूं योदि आपने अभी तक चैनल क सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ मेंगे टीग बिटन को भी दबा लें दोस्तो ये पुंग नूर ब्रीड है जो ये साउथ इंडिया की है यानि दक्षिन बार्त की नसल माने जाती है और जो हमारी सदियों से चली आ रही पुरानी जो देशी हमनी नसलों में से एंख और जो इनकी मैं मुख्य है जो इनका एक चिन होता है वो इनके उपर जो वीट के उपर हम्प होता है तो देखिया आप हम्प कितना है ये बुल पुंग नूर नसल जो उत्तिय हाएट में बिल्कुल ही ननी होती है क्योंकि ये पाड़ी नसल माने जाती है और पहाडों में जो हाइट कम हाइट के और हल्क के बजन के पसू या गाएं होती है तो इसले होती है कि ताकि बारी स्रीर के चलते उनको कोई अपना सांस लेने में दिक्कत ना तो इसले हैं अब से चलो एक चार फाई ओती है चार पाई जितनी आई टोगी बुलकी और हम है जो इसका बहुत ही बढ़िया है और जो शबाह होता है इनका शांत सभा होता है बिल्कुल और दुरलब नसल है ये बिल्कुल खतम होने की कगार पे हब इसका सरंक्षण इतना नहीं किया गया लेकिन गवर्मेंट काम कर रही है भी आई होप काफी तरक्की मिलेगी आने वाड़े से मैं में इस ब्रीड गो लों के पसोती है गाएं यारनन्दी कुछ भी हो शांत सभा होते बिल्कुल हम्प देखिया आप कितना होता है और काफी सुन्दर और प्यारी छोटी सी जो पर जाती है एक देशी नसल की गाएं की वो पुंग नूर है और पहाड़ी छेत्रों में ज्यादा तर साउथ इंडिया में ही पाई जाती है ये और काफी जोगल कंबल है और इसका हम्प है और इसकी सुन्दरता में चार चान लगाते हुए दुरलब नसल है सरंक्सित करने की इनको जरूरत है और ज्यादा तर साउथ इंडिया में पहाड़ी छेत्रों में पाई जाती है ये पहाड़ों के उपर आराम से रैज सकती है ये वैजे सरंक्सित करने के लिए सरकार भी अभी काम कर रही है इनको क्योंकि खत्मोने की कगार पे है ये ब्रीड और काफी जो इनकी समता हुती है दूद की और होते हैं और हाइट है जो मैन इनकी बहुती चोटे-चोटे हाइट के थोड़े से ही स्थाम में आ जाते हैं ये और पूनूर नसल भूत ही बढ़िया बारती है नसलों देशी गायों की नसलों में से एक नसल है गायों की और जिसे सरंक्सित करने की जरूरत है और अब आपको बताना इस नसल के बारे में अगर आपको और ज्यादा जानकारी है तो कमेंट सेक्शन में बताएं और वीडियो कैसे लगी ये भी बताएं और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से बरें बहुत बहुत धन्यवार नहीं